बॉलिवुट की मश्हूर सिंगर केके के निधन से हर कोई इस्तब्ध है म्यूजिक इंडस्ट्री में शोक की लहर है और सिंगर के फैंस भी काफी दुखी है कोलकाता में चल रहे लाइव कंसर्ट के बाद अच्छानक से उनकी तवियत विगड़ गई थी अस्पताल पहुँचने से पहले ही गायक ने दम तोड़ दिया था तड़क तड़क के से लेकर छोड़ आये हम वो गलियां तक से बॉलिवुट में जादू विखेडने वाले गायक की खनक्ती आवाज अब कभी सुनने को नहीं मिलेगी केके मुजिक इंडस्ट्री का बड़ा नाम थे उन्होंने बहुत सारी गाने गाये केके के लव और मैरेड लाइफ के बारे में बहुत कम लोग जानते होंगे क्योंकि वो कभी भी से मीडिया के सामने लेकर के नहीं आये लेकिन आज हम आपको इस वीडियो के जरीए सिंगर के लव और मैरेड लाइफ के बारे में बताने जा रहे हैं केके के मशूर गाने आज भी लोगों की जुबाँ पर है वो कभी भी अपनी निजी जिन्दगी को दुनिया के सामने नहीं लाए हमेशा उन्होंने पर्सनल और प्रोफेशनल लाइफ को अलग ही रखा शायद बहुती कम लोग ये बात जानते होंगे कि केके ने क्लास 6 में जिस लड़की से प्यार किया था उसी से उन्होंने शादी भी की थी प्यार के लिए की थी सेल्स की नौकरी केके के बचपन की प्यार का नाम जोती है उनके बच्चे भी है एक शो के दौरान सिंगर ने बताया था कि वो वन वुमेन मैन थे उन्होंने अपनी जिन्दगी में सिर्फ जोती को ही डेट किया था सिंगर ने खुद कुबूला था कि वो बहुत ही शर्मीले थे और जोती को ढंक से डेट भी नहीं कर पाये थे शादी से पहले सिंगर अपने लिए नौकरी ढोड रहे थे अच्छी नौकरी ना मिलने की वज़े से उन्होंने सेल्स की नौकरी पकड़ ली नौकरी मिलने की बाद केके और जोती ने साल 1999 में शादी कर ली थी टर्निंग पॉइंट बना पल तीन महिने तक सेल्स की नौकरी करने के बाद सिंगर ने पिता और पतनी की मदद से इसे छोड़ दिया इसके बाद उन्होंने म्यूजिक की रहा चुनी दोस्तों की मदद से केके जिंगल्स बनाने और गाने लग गए उन्होंने इससे पैसे तो कमाए लेकिन केके खुश नहीं थे साल 1999 में उनका पहला आलबम पल लॉंच हुआ पल केके के जीवन में टर्निंग पॉइंट साबित हुआ इसके बाद उन्होंने एक से बढ़कर एक हिट गाने दिये जो आज भी लोगों की जुबा पर है